आज हम एक और नई recipe लेकर आए हैं जो बहुत ही टेस्टी लगेगी और घर में सभी पसंद करेंगे। इस recipe को आप ट्राई करना और बहुत ही सॉफ्ट जूसी सी ये chicken तैयार होगा बनकर और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होगा माशाल्लाह। तो आइए बनाना शुरू करते हैं, ये कैसे बनता है। इसका नाम है Smoky chicken curry, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। अस्सलाम वालेकुम। इसके लिए हमने आधा किलो chicken ले लेना है और इस तरह से कट लगा लेने हैं, इन्हें अच्छे से वॉश कर लेना है और इसके अंदर क्या क्या सामान जाएंगे वो भी हम आपको दिखाते हैं। दो मीडियम साइज़ की हमने प्याज को बड़े बड़े पीसेस में इस तरह से कट कर लेना है, जैसे Chicken चिल्ली में कट करते ना इस तरह से। और ये एक बड़े साइज़ की हमने कैप्सिकम ली है, इसे भी हमें इस तरह से कट कर लेना है और इसके बीज जो हैं वो बीज निकाल लेने हैं। तीन बड़े साइज़ के हमने टमाटर बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेने हैं और पाँच हरी मिर्च, इसे भी बड़े पीसेस में कट कर लेना है। दो बड़ी चम्मच फुल भर के दही लेंगे और एक बड़ी चम्मच फुल भर के अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है। एक छोटी चम्मच नमक लेंगे और आधा छोटी चम्मच हल्दी लेंगे और एक से डेढ़ चम्मच लेंगे मिर्च, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और डेढ़ बड़ी चम्मच फुल भर के धनिया पाउडर लेना है। और ये टू पिंच हमने रेड कलर लिया है, फूड कलर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। आइए बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई के अंदर हंड्रेड ग्राम तेल गरम कर लेंगे। ये हमने रिफाइंड ऑयल लिया है, तेल को गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद सारा chicken इसके अंदर ऐड कर लेना है। डालने के बाद अब इसे बराबर चलाते हुए फ्राई कर लेना है। जब ये chicken बिल्कुल वाइट कलर का हो जाएगा, इस तरह का आपको दिखाई देगा। अब ये फ्राई हो गया है। अब इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेना है। डालने के बाद अब इसे बराबर चलाते हुए भून लेना है। अदरक लहसुन का पेस्ट का जो कच्चापन होगा वो ख़त्म हो जाएगा। अब इसके अंदर हम मसाले ऐड करेंगे फ्राई करने के बाद। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा, अब जो मसाले हमने आपको दिखाए हैं वे सारे मसाले इसके अंदर ऐड कर लेने हैं। कलर को हम बाद में ऐड करेंगे, सिर्फ नमक, मिर्च, धनिया, हल्दी, ये चीज़ें डाल लेनी है। डालने के बाद एक बार अच्छे से चला लेना है। अब इस मसाले को अच्छे से भून लेना है। अब अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हैं, दो से तीन चम्मच। अब बहुत अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। तो मैंने दो चम्मच के हिसाब से इसके अंदर दो तीन चम्मच पानी ऐड कर दिया है मसाले को भूनने के हिसाब से। अब ये बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे दो तीन मिनट। जब ये अच्छे से भून जाएगा, अब इसके अंदर ऐड करेंगे दही। दही को पहले बीट कर लेना है, तब इसके अंदर ऐड कर लेना है। दही डालने के बाद अब इसे बराबर चलाएंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे बराबर चलाते हुए भून लेंगे। जब दही डालते हैं हम तो बराबर चलाते हुए भूनना पड़ता है, नहीं तो दही फट जाती है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम जो हमने आपको सामान दिखाए हैं, ये सारे सामान इसके अंदर डाल लेने हैं। आप इस recipe को बहुत जल्दी करके बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार बनाकर देखोगे तो आपको पता चल जाएगा इसके अंदर कितना अच्छा टेस्ट आता है और कितनी जल्दी ये बनने वाली recipe है। अब सारा सामान डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। हम इसके अंदर अब बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करेंगे, सिर्फ इसी मसाले के अंदर, इसी सामानों के अंदर ये अच्छे से गल भी जाएगी और टमाटर वगैरह ये सारी चीज़ें अपनी पानी भी छोड़ेगी, इसी के अंदर ये chicken गल भी जाएगा। अब इसे कम से कम दस मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर कुक करना है।
पका लेना है। दस मिनट बाद खोल कर देखेंगे। बीच में एक दो बार हम इसे चला भी देंगे। ये ना हो कि आप चलाएं नहीं, क्योंकि चलाना ज़रूरी होता है बीच बीच में एक आध बार, क्योंकि लगने का डर रहता है। अब इसे हम दस मिनट बाद जब इसे देखेंगे तो ये इस तरह की आपको दिखाई देगी। अब इसके अंदर डालेंगे फूड कलर। ये हमने टू पिंच रेड कलर डाला है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है जब इसके अंदर डालते हैं। कलर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब एक छोटी चम्मच हमने कसूरी मेथी ऐड कर लेनी है। कसूरी मेथी को हल्का सा तवे पे रोस्ट कर लेंगे और हाथों से चूरा करके इसके अंदर ऐड कर लेना है। जब कसूरी मेथी को हल्का सा रोस्ट करते हैं तो इसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसे कसूरी मेथी को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है सारी chicken के अंदर। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी तब इसके अंदर ऐड करेंगे हम घी। तो 50 ग्राम के हिसाब से हम इसके अंदर देसी घी ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर आप चाहो तो बटर भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास घी नहीं है, लेकिन देसी घी डालते हैं तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब इसे हम थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। अगर आपको पानी की ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा एक दो चम्मच इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हैं। वैसे ये इसी तरह की ड्राई बनाई जाती है। पाँच से छः मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर कुक करेंगे, अच्छे से पकाएंगे। जब ये पाँच से छः मिनट हो जाएगी इसे पकते हुए इस तरह का आपको ये दिखाई देगा। तो इसी तरह का ये सालन होता है, इसके अंदर ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो एक से दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये इसी तरह का टेस्टी लगता है। अब ये इसके अंदर हम हरा धनिया ऐड करेंगे। और हाँ, सबसे ज़्यादा मेन बात ये होती है, ज़रूरी बात ये होती है, जब भी आप खाना बना रहे हैं, chicken बना रहे हैं, तो chicken को ज़रूरी चेक करना होता है कि chicken की गला है या नहीं। एक बोटी चेक कर लेते हैं, जब ये पूरी तरह से गल जाएगा तो समझो रेडी है। अगर नहीं गला तो उतनी देर हमें ये पकाना होता है। अब chicken भी अच्छे से गल गया, हमने बोटी चेक कर ली है तो पूरी तरह से ये गल गया है। अब ये इस तरह से अब थोड़ी देर के लिए हम कवर कर देंगे, इसके जो ऑयल होगा सारा सेपरेट हो जाएगा। और अब इसका हम ऑयल सेपरेट होने के बाद इसे खोलकर इसे हम थो, थोड़ा सा धुआं लगाएंगे। इस तरह से एक कोयला गरम कर लेना है और एक छोटी सी कटोरी रखकर इसके ऊपर तेल डाल लेना है, फ़ौरन इसे कवर कर देना है। इससे क्या होगा, इसकी जो Smoky फ्लेवर होगा वो इस chicken के अंदर आ जाएगा, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। जब धुआं बिल्कुल ख़त्म हो जाए तब इसे हटा लेना है। अगर आपको कम इसे Smoky फ्लेवर लेना है तो आप कम भी इसे Smoky फ्लेवर कम दे सकते हैं। अब ये बनकर रेडी हो गया है। हमने थोड़ी देर के लिए कवर कर दिया था और इस तरह का ये आपको दिखाई देगा। बहुत ही टेस्टी सा ये सालन बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह से Smoky chicken curry बनाइए, घर में सभी पसंद करेंगे। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो एक बार कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर करना, वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।